देश में अभी चारों तरफ चुनावी माहौल है। नवंबर महीने में पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं। सोशल मीडिया पर चुनाव को लेकर घमासान देखने को मिल रहा है। सत्ता या फिर विपक्ष एक दूसरे को सोशल मीडिया पर घेरते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अब इंडिया गठबंधन ने Facebook और गूगल को चिट्ठी लिखकर एक बड़ी चुनौती पेश कर दी है। तो क्या लिखा गया है चिट्ठी में, देखते हैं ये रिपोर्ट।
विपक्षी गठबंधन इंडिया ने Facebook के सीईओ मार्क जुकरबर्ग और गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई को चिट्ठी लिखी है। इस चिट्ठी में साफ साफ कहा गया है कि देश में सांप्रदायिक नफरत को बढ़ावा देने में उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की कथित भागीदारी है। इस खत को सोशल मीडिया साइट एक्स पर Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने साझा किया है। खत में साफ तौर पर इंडिया गठबंधन ने Facebook पर समाज में नफरत फैलाने में योगदान देने और सांप्रदायिक नफरत भड़काने का आरोप लगाया है। साथ ही गठबंधन ने सोशल मीडिया साइट्स को चुनावों के दरमियान निष्पक्ष रहने का अनुरोध किया है। विपक्षी गठबंधन ने साथ ही वॉशिंगटन पोस्ट की एक रिपोर्ट भी अटैच की है, जिसमें कथित रूप से सोशल मीडिया के जरिए देश में नफरत को बढ़ावा दिया गया है। विपक्ष ने जुकरबर्ग को लिखी चिट्ठी में इस बात पर जोर दिया कि इंडिया गठबंधन में 28 राजनीतिक दल शामिल हैं, जो संयुक्त विपक्षी गठबंधन की अगुवाई करते हैं। इनमें शामिल पार्टियों की 11 राज्यों में सरकार है, जो कुल भारतीय मतदाताओं में आधे का प्रतिनिधित्व करते हैं। Congress अध्यक्ष ने अपने पोस्ट में वॉशिंगटन पोस्ट की उस जांच का हवाला भी दिया, जिसमें बीजेपी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों द्वारा सांप्रदायिक नफरत को बढ़ावा देने में Whatsapp और Facebook की भूमिका का पर्दाफाश किया गया था। खड़गे ने यहाँ एक आलेख का हवाला भी दिया है, जिसका शीर्षक है भारत के दबाव में Facebook ने प्रचार और नफरत फैलाने वाले भाषण को पनपने दिया। इस आलेख में कथित रूप से भारत में सत्तारूढ़ दल और Facebook इंडिया के अधिकारियों के बीच साठगांठ का खुलासा हुआ था। इतना ही नहीं, विपक्षी गठबंधन ने एल्गोरिदम मॉडरेशन और विपक्षी नेताओं के कंटेंट को दबाने का भी आरोप लगाया। साथ ही कहा है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म अपनी निष्पक्षता बनाए रखे और खासतौर पर चुनावों के दरमियान इसका खास पालन करे। इनके अलावा भारतीय लोकतंत्र में इस तरह की साइट्स का इस्तेमाल और इनके अधिकारियों की सत्ता के साथ कथित मिलीभगत की आलोचना की गई है। इंडिया गठबंधन ने मांग की है कि Facebook ये सुनिश्चित करे कि उनके प्लेटफॉर्म का भारत में नफरत फैलाने के लिए इस्तेमाल ना किया जाए, सामाजिक अशांति फैलाने में मदद ना करें, लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन करें और अपनी जिम्मेदारी ना भूलें। वहीं गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई को लिखी चिट्ठी में विपक्ष ने वॉशिंगटन पोस्ट के एक लेख का हवाला दिया, जिसमें यूट्यूब ने भारतीय मुसलमानों पर हमले की लाइव स्ट्रीम करने वाले यूट्यूबर को अवार्ड दिया था। यूट्यूब पर बीजेपी कार्यकर्ताओं और समर्थकों द्वारा नफरती और सांप्रदायिक रूप से विभाजनकारी संदेश फैलाने और भारतीय समाज को विभाजित करने का आरोप लगाया। कुल मिलाकर चुनाव से पहले ही कमजोर पड़ रही बीजेपी इंडिया की इस चिट्ठी से क्या और परेशान होगी, ये देखना होगा। DB Live की रिपोर्ट।